इस RDP की स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो सिक्सटीन जीबी रैम है इसकी, और यहाँ पर कोर मेरे ख्याल से टू कोर का सीपीयू है, बहुत बेहतरीन किस्म की है। यहाँ पर मैंने न्यू टैब में ओपन कर लिया। यहाँ पर देखें वन पॉइंट टू जीबी की आ रही थी अभी, और ये मैक्सिमम फाइव जीबी तक स्पीड जाती है। ये रात का वक्त है, इस टाइम काफी सारे यूजर यूज करते हैं, तो इसलिए थोड़ी स्पीड ये कम दिखा रहा है। तो यहाँ पर आप जो लोकेशन हमारी देख पा रहे हो, सिटी जो है वो वॉशिंगटन है, रीजन वर्जीनिया है, और कंट्री जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है। मेरे इस चैनल की ऑडियंस मुझे तीन चीजें सबसे ज्यादा डिमांड करती हैं कि भाई हमें एक ऐसी RDP क्रिएट करना सिखाएं जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो, उसके बाद उसमें कोई टाइम ड्यूरेशन हो, मतलब कि RDP एक दफा क्रिएट करने के बाद उसको हम लॉन्ग टर्म तक यूज कर सकें। एंड थर्ड नंबर पर हमें एक ऐसी RDP बनाना सिखाएं जो without credit and debit card के बने। अगर आप लोग भी यही चीज सर्च कर रहे हो तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम guys, we are finally back with another new video. जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे इस मेन चैनल पर आई थी कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक। पता नहीं यार यूट्यूब ने क्यों दे दी थी, मुझे तो यकीन करे समझ नहीं आई इस चीज की, बट उन्होंने दे दी तो दे दी भाई, बात खत्म। पंद्रह दिन तक मेरा चैनल ब्लॉक था, इसके अंदर ना मैं पोस्टिंग कर सकता था ना वीडियो अपलोड कर सकता था, कुछ भी नहीं कर सकते थे। फाइनली अब यूट्यूब ने इसको अलाउ कर दिया, तो ये वीडियो आप लोगों के सामने आई है। अगर आप भी यूट्यूब के अंदर सर्च कर रहे हो how to create free RDP in 2023 and 2024 and get free RDP for lifetime without credit and debit card के free RDP kaise banaye, अगर आप लोग यही चीजें यूट्यूब में सर्च कर रहे हो तो आज के बाद आपको कुछ भी सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी RDP क्रिएट करना सिखाऊंगा जो कि गिटहब की RDP है और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बनेगी। वीडियो को लास्ट तक आप लोगों ने जरूर देख लेना है, एक भी स्टेप अगर गलत हो गया ये RDP आपकी क्रिएट नहीं होगी। और इस RDP को क्रिएट करने के बाद आपको इसको बार बार बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने आज RDP बनाई, आपने आज का काम कंप्लीट किया, उसको बंद कर दिया, अगले दिन आया आपने एक दो क्लिक किया और उसको एक्टिवेट किया, अगेन इसको स्टार्ट कर लोगे आप, यानी कि आपको कंप्लीट मेहनत दोबारा नहीं करनी पड़ेगी। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आज की वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड टाइम नहीं वेस्ट करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, मैं चुका हूँ अपने ब्राउजर में। तो सबसे पहले हमें दो डिफरेंट वेबसाइट्स पर अकाउंट क्रिएट करना है। उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमने गूगल में आ जाना है अपने ब्राउजर के। यहाँ पर आके आपने सर्च करना है गेट स्क्रीन। यहाँ पर हमने गेट स्क्रीन सर्च कर लिया और इस फर्स्ट वेबसाइट को हम क्या करेंगे, इसको न्यू टैब में हम ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें टेम्प मेल चाहिए, तो यहाँ पर हम टेम्प मेल सर्च कर लेते हैं। टेम्प मेल को भी हम न्यू अपने टैब के अंदर ओपन कर लेंगे। उसके बाद हमें थर्ड नंबर पर सर्च करना है गिटहब। अब आपको यहाँ पर गूगल में आप गिटहब लिखोगे तो आपको ये फर्स्ट वेबसाइट मिल जाएगी और यहाँ से आपने क्या करना है, इसको न्यू टैब में ओपन करके छोड़ देना है। अब सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने टेम्प मेल वाली वेबसाइट में आना है। यहाँ से आपने किया अपना ईमेल कॉपी जो कि टेम्प मेल का था। उसके बाद आपने आ जाना है गेट स्क्रीन वेबसाइट में।
अब यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने अकाउंट क्रिएट करने के लिए साइन अप पर क्लिक करना है। जो ईमेल आपने कॉपी किया था वो यहाँ पर पेस्ट कर देना है। शुरू से एंड तक का प्रोसेस समझाऊंगा, वीडियो क्लास तक जो देखिएगा। ईमेल पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपने I agree पर क्लिक करना है और सिंपल साइन अप पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपके ईमेल पर वेरिफिकेशन कोड सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मुझे आ भी चुका है। यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर लॉगिन का आपको ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपने इसको न्यू टैब में ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो हमारा जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर टेक टू और लेटर, इस पर हम क्लिक कर देंगे और इसको यहाँ पर हम छोड़ देंगे। यहाँ से इसको हम बैक कर देते हैं और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, अपने होम पेज पर आ जाते हैं, बल्कि इसको रहने देते हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ से ईमेल को अगेन कॉपी किया, गिटहब की वेबसाइट में आ जाएंगे। अब आपने क्या करना है, गिटहब का अकाउंट बनाना है। सिंपल साइन अप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने क्या करना है, अपने ईमेल को आपने कॉपी पेस्ट कर देना। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है, क्रिएट अ न्यू पासवर्ड, यहाँ पर आपने पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपने सिंपल कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने कोई यूजर नेम लिख देना है। मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ से अपना ईमेल का ही एक कुछ वर्ड कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आकर वो कॉपी एंड पेस्ट करके सिंपल कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देंगे। देखिए मेरा यूजर नेम अवेलेबल भी था। तो यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ पर रिसीव प्रोडक्ट अपडेट, तो आप वाई लिख दिए, नो एन लिख दें, तो मैं वाई लिख देता हूँ। उसके बाद आपने सिंपल यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको पजल दी जाएगी जिसको आपने सॉल्व करना है, मतलब कि आपकी यहाँ पर वेरिफिकेशन हो रही है। तो वेरीफाई पर हम क्लिक करेंगे और इस एंगल के हिसाब से आपने इसको सेट करना है, जैसे ये इस तरह। उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपल सबमिट पर क्लिक किया तो ये आपका फास्ट हो जाएगा। इसी तरह आपने दो तीन बार और करना है, जैसे ये सेकंड दफा हो गया सबमिट, और यहाँ से ये हमारा हो जाएगा थर्ड वाला कंप्लीट और हमारे यहाँ पर वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर आपने क्लिक कर देना है। अब आपके जो ईमेल पर गिटहब की तरफ से कोड सेंड किया जाएगा आपने वो देखना है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है गिटहब की तरफ से भी हमें वेरिफिकेशन कोड सेंड कर दिया गया। यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं और गिटहब की वेबसाइट में जाकर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। और राइट, जैसे आप पेस्ट करोगे ये ऑटोमेटिकली आपको नेक्स्ट पेज पर ले आएगा। यहाँ से आपने जस्ट मी पर क्लिक करना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से भी आपने क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपने थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से कंटिन्यू फॉर फ्री पर आपने क्लिक कर देना और यहाँ पर आपका जो अकाउंट है गिटहब का वो भी सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका जो अकाउंट है वो भी क्रिएट हो चुका है। अब हम बनाने लगे अपनी आरडीपी। तो यहाँ से आपने बड़े ध्यान से देखना है। तो जैसे आप इस होम पेज पर आ जाओगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा स्टार्ट न्यू रिपोजिटरी। तो यहाँ पर आपने कोई सा नेम दे देना, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर आरडीपी। तो याद रहे जब भी आप यहाँ पर एक नाम दे दोगे वो नाम अगेन जब आप न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करोगे तो वो वाला नाम एक्सेप्ट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपने नेम दे देना, उसके बाद यहाँ पर आपने पब्लिक करके क्रिएट न्यू रिपोजिटरी पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप वहां पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। आपने क्या करना है, यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है अपलोडिंग एन एग्जिस्टिंग फाइल, आपने सिंपल एक बार इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने दो फाइल्स को अपलोड करना है। अब आपको फाइल्स कहाँ मिलेगी, सिंपल आपने क्या करना है, आपने यूट्यूब में जाना है यूट्यूब में जाकर सर्च करना है लर्न इजी वे। ये हमारा सेकंड चैनल है जहां पर मैं कंसिस्टेंटली वीडियोस अपलोड कर रहा था जब हमारे मेन चैनल पर स्ट्राइक आई हुई थी। अब यहाँ पर मैं वीडियो में आता हूँ तो यहाँ पर देखें, आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी होगी, ये भी एक फ्री RDP की वीडियो थी। अभी देखें साढ़े चार सौ व्यूज है, मुझे पता है आप लोगों ने नहीं देखी है वीडियो। तो इसमें भी मैंने एक जबरदस्त आपको RDP क्रिएट करना सिखाया। ये वाली वीडियो पे आपने लाजमी से जाकर चेकआउट करना है। जैसे आप यहाँ पर चैनल पर आ जाओगे तो आपने क्या करना है, यहाँ पर कम्युनिटी पर आ जाना है इस चैनल की, और यहाँ से आपको बहुत सारी पोस्टिंग मिलेगी। तो आपने क्या करना है, इसको भी लाइक कर लेना है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको नजर आएगा download GitHub RDP file here. तो यहाँ पर ये लिंक है, आपको नीचे लिंक नजर आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना, आपके डायरेक्ट आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा ब्लू कलर का। आपने वहां से आकर उन दो फाइल्स को डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे आप फाइल को डाउनलोड करोगे वो इस तरह की जिप फाइल में होगा। तो आपने क्या करना है, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट here पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको ये दो फाइल देखने को मिल जाएगी। यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको छोटा कर लेते हैं एंड यहाँ से अपने उस ब्राउजर में आ जाएंगे जहाँ से फाइल को हमने सेंड करना है। यहाँ से उस दोनों फाइल्स को हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और इन दोनों फाइल्स को उठाकर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर ये देखें ये फाइल हमारी अपलोड हो चुकी है। उसके बाद आपने क्या करना है, कमेंट चेंजेस पर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ से देखें प्रोसेसिंग फाइल। अगर यहाँ पर आपको कोई एरर आए ना तो आपने क्या करना है, सिंपल एक बार इसको रिफ्रेश कर देना है। उसके बाद जब आपके पास ये वाला होम पेज आ जाए, आपने क्या करना है, ऐड फाइल पर आपने क्लिक कर देना है एंड क्रिएट न्यू फाइल पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद सिंपल आपने यहाँ पर क्लिक करना है नेम your file का, यहाँ पर आपने क्लिक करना और यहाँ पर आपने तीन वर्ड लिखने हैं। आपने लिखना सबसे पहले यहाँ पर डॉट गिटहब। ठीक है, यहाँ पर आप देखें ये मैंने लिख दिया डॉट गिटहब। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने कीबोर्ड पर स्लैश का बटन दबा देना है। उसके बाद आपने यहाँ पर लिखना है वर्क फ्लोज, यहाँ पर आपने वर्क फ्लोज लिख देना। उसके बाद आपने अगेन स्लैश क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपने लिखना है टेस्ट। जैसे आप टेस्ट लिख लोगे यहाँ पर आपको अब स्लैश क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपने डायरेक्ट कमेंट चेंजेस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अगेन कमेंट चेंजेस पर क्लिक कर देना है। अब देखें आपके सामने ये फाइल आ जाएगी इस तरह करके। उसके बाद यहाँ पर ये आपके सामने कुछ इस तरह भी हो सकता है, आप यहाँ पर क्लिक करके इसको इस तरह कर लीजिएगा। उसके बाद आपने सिंपल यहाँ पर ऐड फाइल पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने अपलोड फाइल पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको फिर दो फाइल्स को अपलोड करना है। यहाँ पर ये आपको दो फाइल कहाँ मिलेगी, आपने अगेन उसी वाले फोल्डर में आ जाना है जहाँ से आपने इसको एक्सट्रैक्ट किया था। अब आपने क्या करना है, इस गिटहब वाले को आपने ओपन करना है, यहाँ से इस फोल्डर को ओपन करना है और ये कौन सी YML की दो फाइल्स हैं, आपने सिंपल इनको उठाया और यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। अब यहाँ पर ये देखिए दो फाइल्स आपकी अपलोड हो जाएंगी। उसके बाद आपने सिंपल अगेन यहाँ पर कमेंट चेंजेस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी फाइल जो है सक्सेसफुली यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर गिटहब वर्कफ्लोज पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपने क्या करना है, इस नीचे वाले को सिलेक्ट करना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ये पेंसिल का आइकन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपने क्या करना है, यहाँ से आपने इस मेल जहाँ पर लिखा हुआ ना इन डॉट से पहले पहले यहाँ से आपने इस Your get screen mail, आपने इसको सिलेक्ट किया और आपने आ जाना अपनी गेट स्क्रीन वाले अकाउंट पर। यहाँ से अपने अकाउंट पर आना है। अकाउंट में आने के बाद यहाँ से आपने इस ईमेल को कॉपी कर लेना है। फिर आपने गिटहब की वेबसाइट में जाना है। यहाँ पर आपने इसको सिलेक्ट किया हुआ था, इस पर आपने आकर सिंपली अपने ईमेल को पेस्ट कर देना है। याद रहे ये जो से डॉट डॉट से बने हुए हैं, इनको नहीं करना आपने, ठीक है। कमेंट चेंजेस पर आपने अगेन क्लिक कर देना है और यहाँ से इसको अगेन कमेंट चेंज पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर ये हो गया। उसके बाद आपने क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपका मेल आ चुका है। आपने यहाँ पर वर्क फ्लोस पे आना है अगेन और नीचे वाला यहाँ से अपडेट हो चुका है। यहाँ पर देखें अपडेट गेट स्क्रीन विंडोज, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ ऊपर वाले पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने फिर से यहाँ पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने your get screen के मेल को अगेन सिलेक्ट किया उतना जितना आपने पहले किया था और यहाँ पर आपने वही वाला अपना गेट स्क्रीन का ईमेल पेस्ट करके यहाँ से सिंपल आपने कमेंट चेंजेस पर क्लिक करके अगेन कमेंट चेंजेस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखें आपका जो काम है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। आपने वर्क फ्लोज पर क्लिक करना है, आप आ जाओगे इस वाले सेक्शन पर। अब देखिए दोनों अपडेट हो चुके हैं। तो यहाँ से आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपने क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपने सिंपल एक्शंस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह नहीं आएगा जब आप फर्स्ट टाइम बनाओगे। तो यहाँ पर देखें ये मैंने ऑलरेडी आरडीपी पहले बनाई हुई है। तो यहाँ पर देखें मैंने 45 मिनट चलाई थी, मैंने खुद ही बंद की थी, ये बंद नहीं होती, ये मैंने खुद की थी। उसके बाद जब आप इस पेज पर आ जाओगे तो यहाँ पर आपने क्या करना है, इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना है। मैं नीचे वाले को कर लेता हूँ और यहाँ से आपको रन वर्क फ्लो का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक करना है और रन वर्क फ्लो यहाँ पर आपने अगेन क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। तो यहाँ पर आपके सामने देखिए ये हमारी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर इस तरह का आपके पास ना आए तो आपने क्या करना है, सिंपल यहाँ से इसको एक बार रिफ्रेश कर देना है। तो यहाँ पर हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारी जो आरडीपी है वो बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो हमारा गेट स्क्रीन का अकाउंट है और यहाँ से आपने क्या करना है, ऊपर वाले परमानेंट एक्सेस वाले ऑप्शन पर आ जाना है। तो यहाँ पर आपके सामने देखते हैं, अभी बिल्ड पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपके सामने नजर आ रहा है डाउनलोडिंग एंड सेटिंग अप। तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम एक से डेढ़ मिनट लगेगा, तो आपने यहाँ पर वेट करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो दो मिनट दो सेकंड के अंदर हमारी जो आरडीपी है वो सक्सेसफुल यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। अब आपने क्या करना है, आपने जाना है अपनी गेट स्क्रीन वाली वेबसाइट में। तो यहाँ पर आपके सामने देखिए ये आपका जो सा सर्वर है वो ऑनलाइन हो चुका है। आपने क्या करना है, सिंपल कनेक्ट पर आपने क्लिक करना है। अभी आप परेशान ना हो, इसको हम बड़ी स्क्रीन में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, रनर एडमिन पर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने ओपन फुल स्क्रीन देखिए अपने आप ऑटोमेटिकली होगी। उसके बाद आपने यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और इसको फुल स्क्रीन मोड पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने इस एरो पर क्लिक करके इसको अंदर की साइड पर कर देना है। अब आपकी जो आरडीपी है वो अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल फायरफॉक्स का ब्राउजर मिलेगा, उसके अलावा क्रोम ब्राउजर मिलेगा। लेकिन यहाँ पर ब्राउजर के अंदर एक इशू है, वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम इस आरडीपी की स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। माई कंप्यूटर पर क्लिक करते हैं राइट और यहाँ से इसकी प्रॉपर्टीज में चले जाते हैं। स्पीड काफी अच्छी है, free RDP की निस्बत ये बहुत अच्छी आरडीपी की स्पीड है। जो यूजुअली free RDP की स्पीड होती है ना, उससे बहुत अच्छी स्पीड है इस आरडीपी की। इसके अंदर आप कोई सा भी काम कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो सिक्सटीन जीबी रैम है इसकी और यहाँ पर कोर मेरे ख्याल से टू कोर का सीपीयू है, बहुत बेहतरीन किस्म की है।
उसके अलावा यहाँ से मैं दिस पीसी में जाता हूँ तो आपको यहाँ पर मेमोरी भी अच्छी खासी मिल जाती है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो 300 जीबी की आपको जो विंडो का पार्टीशन है वो मिलती है। उसके अलावा यहाँ पर 150 जीबी का आपको एक फोल्डर और मिलता है डी का, जो डी ड्राइव है, इसके अंदर आप कुछ भी डाउनलोड करके इजीली सेव कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से इसको बंद कर देते हैं। ब्राउजर की बात कर लेते हैं कि ब्राउजर के अंदर क्या इशू आता है इसमें, और इसका हल भी बताता हूँ आपको कि इसका परमानेंट हल क्या होगा। तो यहाँ से मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। तो हमारा यहाँ पर जो क्रोम ब्राउजर है वो ओपन हो चुका है। इसको न्यू टैब में ओपन करते हैं और सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्पीड टेस्ट करेंगे। यहाँ पर मैंने स्पीड टेस्ट सर्च कर लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इस फर्स्ट वेबसाइट को न्यू टैब के अंदर हम ऑन कर लेते हैं ताकि हम जान सकें कि इसके अंदर हमें कितनी एक्चुअल इंटरनेट की स्पीड मिल रही है। यहाँ पर मैं वेबसाइट में आ चुका हूँ और यहाँ पर आपके सामने लिखा नजर आ रहा है माइक्रोसॉफ्ट अजूर। जो इंटरनेट हमें प्रोवाइड कर रहा है सर्वर वो है माइक्रोसॉफ्ट अजूर। माइक्रोसॉफ्ट अजूर का जो इंटरनेट होता है ना भाई, वो तगड़ा होता है, वो जीबी वो जीबीज में आपको इंटरनेट प्रोवाइड करता है। बाकी देख लेते हैं, यहाँ पर ग्लो गो पर मैंने क्लिक कर दिया। अभी फिलहाल थोड़ी सी स्पीड स्लो है rdp की, क्योंकि रात का वक्त है, दिन के वक्त बड़ी स्मूथ चलती है। अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आता है, ये देखें चलता चलता ऑटोमेटिकली यहाँ पर ब्राउजर जो है वो क्रैश हो चुका है। तो आपने क्या करना है, ना तो आपने फायरफॉक्स को यूज करना है और ना ही आपने क्रोम को यूज करना है। इसमें आपने क्या करना, माइक्रोसॉफ्ट एज को इसमें यूज करना है। ये बिल्कुल भी क्रैश नहीं होगा, जब तक मर्जी चाहे आप इसको इस्तेमाल करें। यहाँ पर मैंने इसको ऑन कर लिया, आपको दोनों चीजें चेक करवा देता हूँ। इंटरनेट स्पीड वैसे आपने देख ही लिया, अब आपको मैं दिखा देता हूँ कि इस rdp की लोकेशन कौन सी होगी। जब आप ये rdp बनाओगे तो आपको कौन सी लोकेशन मिलेगी। यहाँ से मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ जल्दी से। ऑलराइट, सबसे पहले हम यहाँ पर गूगल सर्च कर लेते हैं। गूगल में आने के बाद यहाँ पर हम सर्च करते हैं माई आईपी एड्रेस लोकेशन। यहाँ से सर्च करने के बाद हम सिंपल इस वेबसाइट को, फर्स्ट वाली वेबसाइट को ही न्यू टैब के अंदर ऑन कर लेते हैं ताकि हमें पता लग सके कि ये वाली rdp की लोकेशन कहाँ की है। तो यहाँ से ये न्यू टैब के अंदर हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप जो लोकेशन हमारी देख पा रहे हो, सिटी जो है वो वॉशिंगटन है, रीजन वर्जीनिया है और कंट्री जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है। मतलब कि आप जब भी ये rdp बनाओगे तो ये यूएस की बनेगी, अमेरिका की बनेगी। आप इसके अंदर कोई सा भी काम इजीली कर पाओगे। इंटरनेट स्पीड मैंने आपको ऑलरेडी चेक करवा दी हुई है, उसमें बल्कि कट गई थी, मैं आपको चेक करवा भी देता हूँ एक बार। तो गाइस पहले हमने चेक किया था ओखला की वेबसाइट में इंटरनेट, अब हम चेक करेंगे फास्ट डॉट कॉम पे। तो यहाँ पर मैंने न्यू टैब में ओपन कर लिया। यहाँ पर देखें वन पॉइंट टू जीबी की आ रही थी अभी, और ये मैक्सिमम फाइव जीबी तक स्पीड जाती है। ये रात का वक्त है, इस टाइम काफी सारे यूजर यूज करते हैं तो इसलिए थोड़ी स्पीड ये कम दिखा रहा है। तो यहाँ पर वैसे भी टू जीबी के करीब तो वैसे भी पहुंच चुकी है, तो इसको आप इजीली कोई भी काम इसके अंदर कर पाओगे। अब बात कर लेते हैं कि आप इसको कितने टाइम के लिए यूज कर सकते हो। यहाँ से मैं इसको डेस्कटॉप वाले मोड पे ले आता हूँ। अब आपके फॉर एग्जाम्पल आप इसको यूज कर रहे हो और अचानक आपसे ये बंद हो गई, ठीक है, यहाँ से मैं लीव कर देता हूँ। जब तक आपका ये जो सी वेबसाइट है ना, ये जब तक ये चल रही है ना आपकी, तो समझ लीजिए आपकी जो rdp है वो सक्सेसफुली चलती रहेगी, ठीक है। और यहाँ से इसको मैं जरा इस तरह कर लेता हूँ। अब आपकी rdp चलती रहेगी। अब यहाँ पर मैं देखें ये हमारे गेट स्क्रीन वाला है, इसको भी मैं बंद कर लेता हूँ। अगेन न्यू टैब में जाकर गेट स्क्रीन हम सर्च करते हैं और यहाँ से ये लिंक आ रहा है, यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखें ये ऑनलाइन शो करा रहा है। सिंपल कनेक्ट पर मैं क्लिक करूंगा और ये मेरी RDP अगेन कनेक्ट हो जाएगी। यहाँ से रनर एडमिन पर मैं क्लिक करता हूँ और इस तरह हम इसको इजीली यूज कर पाएंगे। देखें ये वहीं से अगेन मुझे स्टार्ट हो, हो चुकी है और हम इसको इजीली यूज कर पाएंगे। बट अगर हम इसको यहाँ से बंद कर दें, क्या कहते हैं, तो यहाँ से अगर हम गिटहब वाली वेबसाइट को हम यहाँ से इसको बंद कर दें तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर हमें एरर दे देगा और ये RDP डिस्कनेक्ट हो जाएगी। अभी देखें अभी तो ये चल रही है, लेकिन ये एक से दो सेकंड के अंदर यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो जाएगी। गाइस यहाँ पर मैं डेढ़ मिनट से चला रहा हूँ और गिटहब वाली वेबसाइट भी मेरी बंद हो चुकी है, गेट स्क्रीन वाली भी मैंने बंद कर दिया, बट ये फिर भी कंसिस्टेंटली चल रही है। बट जब मैंने पहले चेक किया था तो ये यहाँ से जैसे मैंने गिटहब की वेबसाइट बंद की थी तो ये भी साथ ही बंद हो चुकी थी, लेकिन अब की बार ये चल रही है। तो खैर मैंने आपको बताना ही था। तो यहाँ से इसको भी हम बंद कर देते हैं। उसकी रीजन ये है कि आपने क्या करना है, अब आपने सब कुछ आज का काम कंप्लीट किया, आपने एक दिन पूरा दिन चला ली, उसके बाद आपने सिंपल सब कुछ यहाँ से इस तरह करके बंद कर दिया। अब आप अगले दिन आए हो, अगले दिन आने के बाद आपने क्या किया, फिर दोबारा से गिटहब सर्च किया और आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। अब आपको अगेन पूरा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ से आपको न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने क्या करना है, सिंपल जितनी भी आपने रिपोजिटरी क्रिएट की, की होंगी ना वो आपकी यहाँ पर शो होंगी। वो हमारी पहली थी, ये मेरा ओल्ड अकाउंट है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सिंपल आपने कोई RDP बनाई हुई थी पहले, न्यू रिपोजिटरी क्रिएट की हुई थी, आपने उस पर क्लिक किया साइड पर और यहाँ से आपने क्या किया, गिटहब वर्कफ्लोज पर आना है और इन दोनों में से कोई एक आपने सिलेक्ट किया और यहाँ पर आपने एक्शंस पर आ जाना है, ठीक है। और ये देखें अभी भी वो वाला प्रोसेस चल रहा है जो हमारा था ना, जो हमें अभी क्रिएट की हुई थी, वो यहाँ पर ऑलरेडी चल रही है। तो जब आप एक दिन के बाद होगे तो वो इस तरह करके आपके सामने शो करेगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जब यहाँ पर आपकी कोई भी नहीं होगी, आपने यहाँ पर इसको सेकंड वाले को या फर्स्ट वाले को सिलेक्ट किया, रन वर्क फ्लो पर आपने क्लिक करके अगेन रन वर्क फ्लो पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने गेट स्क्रीन वाले वेबसाइट में आ जाना है। और यहाँ पर आने के बाद जैसे आप रन वर्क फ्लो पर क्लिक करोगे फिर वो आपकी इजीली बिल्ड हो जाएगी और आप फिर उसको परमानेंटली यूज कर सकोगे। इस तरह ही आपका काम जो है वो लाइफ टाइम के लिए चलेगा। आप इस RDP को बिल्कुल फ्री में यूज कर पाओगे, वो भी यूएसए की RDP को। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। कुछ भी सीखने को मिला है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो जरूर सब्सक्राइब करें, हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जब हमारे इस चैनल पर स्ट्राइक आई थी तो मैं कंटिन्यूसली अपने सेकंड चैनल पर अपलोडिंग कर रहा था, तो उस चैनल की जो RDP की वीडियो है वो भी आपको इसी वीडियो के लास्ट में देखने को मिल जाएगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपने वो वाली वीडियो भी लास्ट में से देखनी है और उस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना है। अब मैं मिलता हूँ आपको एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।